दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Realme Buds Wireless 3 का 1.1.0.64 फार्मवार अपडेट के बार में तो दोस्तो यह जो फार्मवार अपडेट आया है Realme Buds Wireless 3 में क्या यह अपडेट आपको करना चाहिए और यह अपडेट आप कैसे करेंगे और इस अपडेट में आपको क्या-क्या वेनिफिट मिलेगा Realme Buds Wireless 3 में कोई भी चेंजेस या आपको साउंड क्वालिडिर के अंदर कोई भी चेंजेस आएगा की नहीं आएगा इंप्रूब्मेंट आएगा की नहीं आएगा वो सब इस वीडियो में मैं आपसे स्यार करूंगा तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि आपको Realme Buds Wireless 3 का जो फामर अपडेट आया है इसको अपडेट कैसे करना है तो सबसे पहले आपको Realme Link Application से आपका Realme Buds Wireless 3 को कनेक्ट कर लेना है तो मैं एक बार इसको disconnect करके फिर से connect कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर connect हो रहा है और उसके बाद आपको Realme Link Application को open करना है और open करने के बाद आपको यहाँ पर सामने यह update देखने को मिल जाएगा तो आप अगर इसको later करेंगे फिर भी आप इसको कर पाएंगे तो आप यहाँ से Realme Buds Wireless 3 को पर tap कीजिए और tap करने के बाद यहाँ पर आपको update देखने को मिल जाएगा या फिर आपको यहाँ पर जो 3.0 है इसके अंदर आप tap करेंगे तो आपको यहाँ पर यह update देखने को मिल जाएगा तो यह जो firmware update है इस update को करने के लिए आपको क्या क्या चीजों के उपर ध्यान रखना चाहिए आपको यहाँ पर एक list दिया हुआ है तो आपको यहाँ पर keep your device close to your phone during the update मतलब update के time पर आपको यह जो device है आपको दोनों को close में रखना चाहिए और उसके बाद makes your phone and device are sufficiently charged मतलब आपको sufficiently इसको चार्ज करके रखना चाहिए और keep the phone screen on and do not exit this app during the update मतलब update के time पर आपको screen को बंद नहीं करना है और इसको exit नहीं करना है और उसके बाद इस update में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा मतलब fix known issues मतलब कोई भी issue अगर इसका अंदर था तो उसको fix किया जाएगा sound quality में कोई भी changes आता है कि नहीं आता है हम लोग बाद में देखेंगे मैं आपको detail में बाता होंगा update होने के बाद तो इसको update करने के लिए आपको update now के उपर tap करना है और उसके बाद आपका download हो जाएगा तो download complete हो गया तो उसके बाद यह update कर रहा है realme 223 को तो यह तुरांद डाउनलोड हो जाने के बाद आपको percentage यहां पर दिखाई दे रहा है कि यह update हो रहा है मैं थोड़ा सा आपको review दे रहा हूं realme 223 का तो realme 223 को मैंने launch price पर ही खरीदा था तो realme 222 मेरे पास था तो realme 222 का भी experience मुझे बहुत ही अच्छा लगा था और realme 223 का जो experience है वो भी बहुत अच्छा है तो आपको realme 223 में जो sound quality देखने को मिलता है बहुती crisp and clear देखने को मिलता है deep basis के अंदर आपको देखने को मिलता है जो कि आपको realme 222 में देखने को नहीं मिलता था और इसमें आपको Realme Link Application का अंदर Custom Equalizer भी देखने को मिलता है और इसमें जो आपको Noise Cancellation देखने को मिलता है Transparency Mode देखने को मिलता है वो भी बहुत ही अच्छा है तो ये अभी restart हो रहा है तो बार ओल Realme Barz Wireless 3 जो आपको 1700 में देखने को मिलता है आपको बहुत ही अच्छा ये डिल देखने को मिलता है 2000 रूपीज के बीच में आपको कोई भी दूसरा यारफोन ऐसा Sound Quality ऐसा Build Quality इसका अंदर आपको Noise Cancellation और Transparency Mode जो देखने को मिलता है वो भी Realme Barz Wireless 2 से अपडेटेड है तो आपको बहुत ही अच्छा एक Experience देखने को मिलागा Realme 243 में तो अपडेट हो चुका है मैं इसको बैक कर ले रहा हूं और यह restart भी हो गया है तो इसको एक बाद disconnect करके मैं फिर से connect कर रहा हूं और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर firmware update हो चुका है 1.1.0.64 में यह updated है तो Realme Link application में ही कुछ changes आया है की नहीं आया है सबसे पहले देख लेते हैं तो यहाँ पर कुछ changes देखने को नहीं मिल रहा है आपको यहाँ पर pure bass और equalizer आपको देखने को मिलता है आप यहाँ से equalizer को change कर सकते हैं और मैं इसको थोड़ी देर use करता हूँ उसके बाद आपसे बात करता हूँ कि इसमें sound quality में कोई भी changes आया है की नहीं आया है improvement आया है की नहीं आया है तो दोस्तो Realme Buds Wireless 3 update होने के बाद इसमें sound quality में थोड़ा सा changes आया है और pure bass में भी आपको बहुत ही अच्छा bass देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे जो change किया गया sound quality में मुझे जो difference लगा है update करने से पहले और update करने के बाद इसमें जो treble का quality है treble का जो crispiness से उसको थोड़ा सा कम किया गया है इसमें आपको treble थोड़ा सा high side देखने को मिलता था तो इस update के बाद इसमें थोड़ा सा slight सा एकदम minor सा treble को कम किया गया है और यह काफी अच्छा है treble कान में चुबता था तो उसको fix किया गया है तो मुझे सुनके ऐसा feel हुआ कि यह changes किया गया है और दोस्तों इसमें जो special audio 360 degree का जो immersive audio इसके अंदर दिया गया है तो यह जो update है इस update में यह जो special audio है special audio को बहुत ही जादा improve किया गया है मुझे ऐसा लग रहा है तो आप भी यह special audio का feature जो है इसको use करके देखना कि कैसा आपको लग रहा है और उसके बाद अपना opinion मुझे comment section में अब बताना जरूर तो special audio इससे पहले के update में मैं use नहीं करता था और यह जो update है इस update को करने के बाद special audio का जो effect है effect आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है तो आपको अभी जो special audio का मजा देखने को मिलेगा इसमें बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा और आपको experience बहुत ही अच्छा मिलेगा तो realme 12LS3 का यह जो update है 1.1.0.64 update तो इसमें आपको sound quality भी improvement देखने को मिलता है इसके अंदर और इसमें special audio का भी improvement आपको देखने को मिलता है realme 12LS3 में तो आप अपना realme 12LS3 में यह जो firmware update है इसको आप जरू से कर लीजिए तो आपको यह सारा improvement देखने को मिलेगा तो इस वीडियो में इंदा ही वीडियो अगर आच्छा लागा तो लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकोन को all पर कर दीजिए ताकि हमारी चैनल से आने वाला हर वीडियो का notification आपको मिलता रहे तो मिलते हैं कुछ और interesting वीडियो में तो तब तक के लिए बाई बाई